आपधके साथ हमें हूँ अकाश निर्मार किया जाता है तो आज यानि की 15 अगस्त आज गुरुवार का दिन है आज रक्षा बंदन भी है आज का दिन आपके लिए कैसा रहेगा आज के जीवन में क्या क्या परिवर्तन ला सकता है आपके इन सभी सवालों का जवाब आपको मिलेगा आज के इस खस कारकरम देजी आएगी नसीब का साथ मिलेगा दूरी बनाते हुए आपस में रिष्टा में थोड़ी से गर्माहट आपके आपसे व्यवहार व्यवाचीत से बनी रहेगी आज आप एक टीम का नेतुरत करने के लिए मजबूत स्थिती में होंगे बात करते हैं व्रशवराशी वाल होईशों को पूरा करने का दिन हैं जानते हैं मित्वनराशी वालों का हाल आज घर की साथ सज्जा या मरमत पर ना चाहते हुए भी खर्चा हो सकता है अपने साथी से दूर रहकर भी सद्यावस पर अपना विश्वास कायम रखें कूट संबंदित मामलों में सफलता मिल सक करते हैं करकराशी वालों की आज रिती रिवाजों को लेकर अपने जीवन साथी से वैर्थ में तनाव होने के आशंग का नजरा रही है पार्टनर से किसी बात पर अन्वन हो सकती है रूमांस दर किनार हो सकता है क्योंकि कुछ छोटे मोटे मतभीद अचानक को भ्रहेंगी सीहत की दर्ष्टी से आज का दिन ठीक नहीं है हज्जियों में दड़ फैक्चर जैसी स्थिती बन सकती है आलसे से बचे समय पर काम करने का प्रियास करें तो खुश रहेंगे जानते हैं सिंग राशी वालों का हाल आज आपको अपने करियर को बढ़ाने के अवसर मिलेंगे मकान और भूमी संबंदित कारे पूरे होने के योग बन रहे हैं आप अपने बच्चों से कुछ सबक सीखने वाले हैं आप अपने सच्चे जीवन साथी को दिल से जानते हैं तुलाराशी वालों का हाल आज खर्चे की स्थिति बन सकते हैं पार्टनर की वजह से समाज और रिष्टेदारों में उनका भी मान सम्मान बढ़ेगा दूसरों की कामों में आपका दखल देना समस्या बढ़ा सकता है अपने तेवर के रोध और मुख से निकलने वाले शब्दों को कंट्रॉल में रखें व्यवसाइक मित्रों को विदेश में अपना व्यवापार फैलाने का अफसर मिलेगा बिना कोशिश के लंबित मसले हल होने से टेंशन खथ होगी कारशेत्र मैं श्रम के अधिक्ता के कारट ठकान भी रहेगी जानते हैं वरश्यक राशी वालों का हाल पार्टनर की उपलवदियों को सेलिब्रेट करने के लिए आज आप घर में पार्टी का एउजन कर सकते हैं दिन आपकी परिवार और वरिष्ठों के साथ किसी नए प्रोजक्ट और नए काम के लिए जाने का सबसे अच्छा दिन है आपकी भरपूर उज़ा और जवरदस्त उत्सहा सकारात्मक परिणाम लाएंगे घरेलू तन आप दूर होंगे प्रिये को आज निराश ना करें क्योंकि ऐसा करने की वज़े से बाद में आपको पश्ट आना पड़ सकता है बात करते हैं धनुराशी वालों की धनुराशी वाले आज मन्चाही यत्रा पर जा सकते हैं बेरोजगारों के लिए काफी शुभ प्रतीत हो रहा है क्योंकि आप नौकरी के लिए कुछ अच्छे अवसर प्राप्त करेंगे आपकी दोस्तों की संगती में एक शांती पूर और नंदमिय शाम वेतीत होगी कारशीतर में काम का दवाब बढ़ेगा प्रेम संबंदों की चलते करियर पर ध्यान नहीं दिये पाएंगे जानते हैं मकर राशी वालों का हाल मकर राशी वाले आर्थिक विश्य में बहुत साफधानी बढ़ते हैं पूजी निवेश करने से पहले ध्यान रखिएगा आपके सभी वित्य प्रियास काफी सफल रहेंगे और इससे आपका उत्साह बढ़ेगा अपने परिवार के सदस्यों की जरूरतों को पूरा करने में कुछ पैसे खर्च कर सकते हैं आविश में आकल लिए गया निर्ने से हानी उठानी पर सकती है बात करते हैं कुम्भराशी वालों की आज आपको हर समस्या का समाधान अब आपको साफ दिखने लगेगा इस पश्टिता से आपको सफलता भी मिल सकती है आए कि नैश्रोत आपकी मौद्रिक स्थिती को मजबूत करेंगे यह आपको कुछ पुरानी रिणों का भुकतान करने में भी मदद करेगा लोग आपके उधार स्वभाब का फायदा उठाने की कोशिश कर सकते हैं वेवाहिक जीवन में चला आ रहा मनमुटाब दूर होगा आववाहितों के लिए शादी की संभावना है सामाजिक प्रतिष्ठा में वरदी होगी अंत में जानते हैं मीन राशी वालों का हाल आज के दिन रेश करने से बचना चाहिए को छोटे मोटे मतवहिद अचानक को घ्रहेंगे जीवन साथी से प्यार मिलेगा बदलाब जरूरी है आर्थिक जरुरत हमें भाई बहन का भी आज आज आपको साथ जरूर मिलेगा तो दर्शक आज के इस खासकार करम आज का राशी फल्म में बसे इतना ही हम फिर आज़र होते हैं किसे अन जानकारी के साथ किसे अन मुद्दे के साथ तब तक के लिए आप देखते रहिए बने रहिए नेक्स्ट नाइन इस पुरी चोल के साथ नमस्कार